हर्शित मन एवं कर्तल ध्वनी के साथ आप सभी जिग्यासुवों एवं प्रबुद्ध जनों का सभा में हार्थिक स्वागत एवं अभीनादन। स्वातंत्रता की 75 वर्षिगात के अवसरपत एक ओर जहां संपून राश्र बाहरी हुकूमत के बंधन से आजादी का दास्ता से मुक्ति का जश्न मना रहा है। सुखत सयोग है कि इसी समय 75 वी ऑनलाइन वर्क्शॉप के समापन सत्र में हम सभी आज विचार स्वातंत्रे का उच्सव मनाने हेतु एक अत्रित हुए है। बहुर तलब है कि विचार स्वातंत्रे का अर्थ मनमानी नहीं बलकि स्वर नियंत्रन है। व्यवस्था समझ कर व्यवस्थित भागिदारी है। जिसका प्रमान है चार सो से भी ज्यादा ये फेकल्टी वॉलंटियर्स जो एक रॉस्थ नेशन एक लक्ष एक कारिक्रम यानी शिक्षा संस्कार हेतु स्वप्रेणा एवं पून निष्ठा के साथ प्रतिभाग करने हेतु कृत संकल्प है। अगली स्लाइड पर हम मूब कर सकते हैं। दोप्रेटर निटू भागत जी डिटी डिरेक्टर आईपीची, करनल ए श्रीनाथ जी डिरेक्टर बी अपी, करनल बी वेंकटी डिरेक्टर फेकल्टी जवलपमेंट सेल और आट रीजिंस के रीजिनल ओफिसर्स की स्नेह चत्रचाया में। दो कमिटीज, NCUHP, National Committee of Universal Human Values, और NCCIP, National Coordination Committee for Induction Program का सम्मलित प्रयाज सराहनी रहा है। नेक्स स्लाइड पे जा सकते हैं मैया। प्रोफिसर एचीडी चारण जी के दिशा निदेश में एक सक्रिय टीम जिनके नाम आप इस स्लाइड में देख पा रहे हैं। इन नामों को आप यहां से पढ़ सकते हैं। डॉक्टर रजनीश अरोरा जी, विनय पाथर जी, प्रोफिसर सुनीर सुमानी जी, प्रोफिसर शत्रुन जय रावत जी और भी बहुत सारे लोग जो इस कमिटी के एक्टिव मेंबर्स हैं। और, नेक्स स्लाइड बाया, प्रोफिसर रजनीश अरोरा जी के संग्रक्षन में एक और सक्रिय टीम जिनके नाम अब आपके समक्षें। ये दोनों ही टीम, NCUHV और NCCIP एक दूसरे के पूरक होकर कंदे से कंधा मिलाकर, NEP 2020 से अलाइंट AICTE के शेक्षनित गुनवत्ता सुधार कारिक्रम में मूर्ली शिक्षा की दिशा में बहत्वकून सहयोग दे रही हैं। दोनों टीमों के कई सम्मानित सदस्यों और AICTE के शीर्षस्त पदादिकारियों से सुशोभित इस सभा में आप सभी का पुनह स्वागत करते हुए। अब मैं आमंत्रत करती हूँ श्रीमान रजनीश अरोरा जी को उनके विद्वत्ता पून सहच स्वागत अभिभार्शन के लिए। प्रणाम रजनीश सर आपका स्वागत है। रजनीश सर आपका माइक अभी आन नहीं है। बहुत बहुत धन्यवार। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आज हम लोग 75 वेबिनार्ज अपने पूरे कर रहे हैं। जब शुरुवात की थी तब पिलकुल अंदाज नहीं था कि हम इतनी लंबी यात्रा दिरंतर उसको पूरा कर पाएंगे। और लेकिन अब सब लोगों का विश्वास बना है। इस काम को हम लोग और आगे सब के सहयोग से चला पाएंगे। जिसका मुख्य कारण है कि आज हमारे साथ देश भर से जो जुड़े हुए वालंटियर्स हैं। उनके कारण से इस यात्रा के बारे में आत्मविश्वास बना है। यह जो सारा काम है। यह अपने देश में जो राष्टिय शिक्षा नीति की घोशना हुई दोहजार पीस में। उसके अंदर जो अपेक्षाएं शिक्षा से की गई हैं। उन्ही की लाइन में हैं। क्योंकि उसमें अपेक्षाएं की गई कि शिक्षा के कारण से व्यक्ति का सरवांगीन विकास हो। फुल human potential develop किया जा सके। इसके साथ साथ नयाय पूर्ण और समता पूर्ण समाज की रच्चना हो। और राष्ट्र का विकास हो। यह सारी जो basic aspirations हैं। उनको तीन स्तर पर पूरा करने की कोशिश की गई इस प्रयास में। सबसे पहले universal human values के बारे में हमारे शिक्षकों की समझ बने। ताकि वो उसकी चर्चा विद्यार्थियों के साथ कर सके कि ऐसी values जो universal हैं, rational हैं, verifiable हैं, are all encompassing हैं and they all lead to harmony। इस प्रकार के जीवन मुल्यों की चर्चा देश भर में जो पिछले कई वर्षों के प्रयास में अच्छी प्रकार से जिनको टेस्ट किया जा चुका है। और फिर इनके उदाहरन के रूप में अपनी ही परंपरा, अपनी जो भारतिय ज्यान परंपरा है, उसके उदाहरनों से जो मानविये विचार और मानविये सल्सकृति की अनुरूप हैं, उसको भी देखना क्योंकि वो सारी चीज़ें जो हैं, वो परंपरा में कई पीडिय buscando आपनी व्हिश्चे की पीडियों की आवश्रक्ता कि आवश्रक्ता जैसे आचर्ण के लिए तो मुल्य आधारित जो पूरी दुनिया के लिए ऐसी जिनको वर्ड क्लास वेल्यू बेस्ट स्किल्स कहा जा सकता है वो हमारी टेक्निकल एड्यूकेशन का हिस्सा बने और उसका आधार यह हो कि हमारे यहां पर नेचर फ्रेंडली टेक्नोलोजी और हुमन फ्रेंडली की कोशिश के और उसके लिए एडिया सीटी ने जो प्रयास किये उसमें सबसे पहला कि एंजिनरिंग एड्यूकेशन में तीन सब्ता का मेंडेटरी स्टूडेंट इंडेक्शन प्रोग्राम जिसमें युनिवर्सल हुमन वैल्यूज इंडियन नॉलिज सिस्टम और वैल्य कोर्स अंडेस्टेंडिंग हार्मनी एडिकल इसकी बात और अब जो आगे विद्ध्यार्थियों को अपने सेकंड एर थर्ड एर फॉर्थ एर में जो ओपन इलेक्टिव उनकी योजना बन रही है और जो कोर्सेज कुछ युनिवर्सिटीज में प्रयोगते तोर पर शुर पर जिसमें विद्ध्यार्थियों के विशेश रूप से रुची रहती है उसको ओफर करने की बात इतना ही नहीं तो AICP ने साहाज पूरवक अपने यहां यह निड़ने लिया है कि इस अगले साल में विद्ध्यार्थियों को माइनर डिग्री यूच्वी एंड माइनर डिग्री इन इसको भी ऑफर किया जा सकता है और उसके लिए मौडल करीकुलम में जो जिस प्रकार की परिवर्तन होने चाहिए उसको करने का प्रयास किया जा रहा है और फिर केवल टेक्निकल एडुकेशन में नहीं तो बाकी हाय में इसको लागू करने के लिए वहां के टीचर्स की ट्रेनिंग करने के लिए भी एडिया जा रहा है और इस वर्ष विशेश रूप से मुझे बताते हुए हर्ष हो रहा है कि मध्यप्रदेश के स्कूलों में जब वहां के एडिपार्टमेंट की और से डिमांड आई तो ह हमने स्कूल एडुकेशन में भी के लिए भी टीचर्स तयार करने के लिए RICT से के वेबिनार्ज में प्रशिक्षकों को उसमें जोड़ा है और केवल स्कूलों में नहीं एड़ल्ट और इनफॉर्मल एडुकेशन का जो काम है वहां पर मध्यप्रदेश में राज्यानंद संस्तान दौरा चल रहा है उस कारे में भी AICD गी और से पुरा सहयोग किया जा रहा है आज इस कारे के स्थिती ये हो गई है कि सभी आठ के आठ रिजिनल के अंदर रिजिनल ऑफिसर के सहयोग के साथ अपने रिजिनल कवाडिनेटर्स और फिर उनके साथ क् वाडिनेशन के लिए सब कमेटी olv major उनकी साथिक प्रगति और जो देश में उनिवर्सुकी क्याouri array सब्सक्राइब करना और आपस का समवार और प्रकार से विद्यार्थी टीचर्स इतना आगे बढ़ रहे हैं एसी सब प्रकार के कामों को आगे बढ़ाया जा रहा है तो केवल अपने कॉलिज में नहीं तो अपने आसपास के समाज में अपने परिवार में इस प्रकार की गतिविधियों का इंप्पेक्ट होना शुरू गया है स्क्रीन पर ये एक संख्या आपके सापने है जो पूरी नहीं हो सकती है और 417 इतने सारे स्क्रीन पर आना मश्किल है और सबसे हर्श की बात है कि ना तो केवल इसमें पुरुश है ना महिलाएं दोनों की सहभागिता लगबग पचास-पचास प्रतिशत है अपेक्षा ये है जैसा नेश्चनल एजेडिशन पॉलिशी में भी अफेक्षा की गई है कि देश का हर फ्र और आज हम 75 दिन इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं और जब हम इस सारे डाटा को देश के नक्षे के उपर रिखते हैं तो यह बताते हुए हर्श होता है कि आज देश का एक भी ऐसा प्रांट नहीं है यहां तक कि आप देख रहे हैं कि अंडेमान निकोब्बार हो चाहे वो में बहुत बड़ी उपलब्दी इस कारिक्रम की है और इससे हमें स्टूडेंट इंडेक्शन प्रोग्राम को एफेक्टिव रूप में देश में बढ़ाने साहता मिलेगी रिजिन वाइस जो स्थिती रही तो विशेश रूप से जो इस्टरन रिजिन है कॉलकाता का और न की ट्रेनिंग हो पाई और फिर आप देखते हैं कि चंडिगर रिजिन चंड़ई हैदराबाद और मुंबई रिजिन की भी जो सफलता है वो काफी अच्छी रही केवल एक जगह पर हम लोगों का काम उतना तेजी से नहीं बढ़ पाया अलांकि वहां की संख्या भी बहुत कमी को भी पूरा कर सकेंगे तो लगबग 84 प्रतिशत जो हमारा टार्गेट था उसको हम पूरा कर पाएं हैं तो ये एंसीजी आईपी चेर्मेन के नाते से मेरे जिब में काम लगा था मैंने आपके साथ ये कुछ जानकरी शेयर की है अब आगे की कारवाई के लिए मैं आम आपका मार्ग दर्शन हमें सतत प्रेड़ना देता है खिदसे आभार सर आपदा को अवसर में तब्दील करने का सराहनी पराक्रम दर्शाने वाले श्तीमन सहस्त्री बुद्धेजी ना केवल समय निकालते हैं बल्कि अपने उद्बोधन से सभी वॉलंटियर्स और पार्टिसिकंट्स का उच्छ साह भी बढ़ाते हैं आज अन्य किसी कारेक्रम के साथ समय का क्लैश होने से पुनिया जी नमस्ते नमस्ते दन्यवार बाई राजूल जी सम्मानिये प्रोफ्सर रजिनी सरोडा साथ आधनिये चान साथ सम्मानिये भाई गनेश ची और पूरी पूरी जो टीम है अमारे साथ जूड़ी भी सबसे पहले तुम्हें आज इस विशेश दिवस पे पूरी टीम को बदाई देता हूं आधनिये चेर्मेन साथ आज नागपूर में हैं और उनका एक अलग से बड़ा कारेकरम था आज वो जूड़नी पाए तो मैं उनकी तरफ से भी पूरी टीम को बदाई देता हूं शूप कामना हैं देता हूं पिचेत्रवा सालम अपनी आजादी का मना रहे हैं देश में और आज संयोग वस हमारा जो है ये ये युनिर्शल युमन वैल्यूज की जो जो एक अलग या बीच जो बोए थे पिचेत्रव थे पहले ये लगातार बिना किसी बादा के बादा आई विपदाएं आई कोरोना आया पिटनाईयां आई लेकिन ये जो कारवा है या जो ये एक एक लगातार प्रियास है इन प्रियासों के कदम कभी भी नहीं डगमगाए जब सुरुवात की थी आज से पीचे तरफते पहले कभी भी नहीं ये सोचा था कि ये इतना बड़ा काम जो है बारतिय सिक्षक सिक्षा के अमूल चूल परिवर्तन के लिए इतना बड़ा काम कर सकते हैं मैं रजनीश रोड़ा साब से जुड़ा हुआ था परसों से जुड़ा हुआ था मैं चंदीगड में था आप पंजाव टेक्निक उन्यूस्टी के बाई सांस करते हैं राजूल जी भी वहाँ पे आते थे, आप भी पंजाव टिक निविल सी से जुड़े वे थे, तो मैं हमेशार रजनीश जी के अंदर एक अलग सा जो है, अलग से चैरे पे इनके चमक और इनका उर्जा मैं देखता था, कि ऐसा इनमें क्या है, जो इतने ये उर्जावान क्यो अनदर, वो मानमविय मुलयों की ताकत ही थे, जब एम मुलय हीन जब होता है, तो उसके ताकत ही छीण होती है, जब उसके अंदर इसको संसकार कहते हैं, या एक एक जीवन जीने का रास्ता जिसके लिए बिल्कुल साफ सुत्रा जो है जिसने बना रखा है कि यह मेरा जीवन का उड़ेश यह clarity जांपे है, वहीं पे चेरे के मुश्कान है, वहीं पे उर्जा है, वहीं पे दम है और उसी व्यक्ति पे दारुमदार है जब NCC IP के हमारे इंडेक्शन प्रोग्राम के अध्यक्स बने, पूरे देश के असी लाख बच्चे, तक्निकी शिक्षा में असी लाख बच्चे, और अब तो हमारी पकड़ जो है स्कूल तक बनती जा रही है, मद्यवर देश से हमने शुरुवात की है, भाई गनेश वगड प्रजेंटेशन दिया, मद्यवर देश में पूरी टीम उनकी आई, उनको सुना, और उमिडेटली वो जो है, इस कारेकरम के लिए वो तयार हुए कि आप बच्चों से शुरू करिया, आठीन क्लास के बच्चों से शुरू करिए, ये प्रोग्राम शुरू हुआ, मद्यव काम कर रहे हैं, तो मद्यवर देश अपने आप में एक उदार्ण मन गया देश के अंदर, कि मुल्य आदारित सिक्षा जो है, मुल्यों से जुड़ी वी सिक्षा जो है, वो किस तरह से दी जा सकते हैं, और किस तरह से उसके प्रवाव एक एक जो है, उन रूप से देखे ज सकते हैं, तो मैं तो इस कारिकर्म के लिए यह कहूँगा, जो यह तरह दे कि हमारी जर्मी है, पहले चोटा-चोटा जो भी परियास था, पर यूपी में विने पार्टक साब का जो जो कॉंटिब्यूशन था, पिर आदर ने खेर चार्ण साब का, राजस्थान में जिस तर मगर लोग साथ आते गए और कार्मा बनता गए, तो उसमें यह बात आई, कि यह सिर्फ 417 ही नहीं कूरा परिवार भी आपके साथ में है, परिवार की ताकत भी इनके साथ में है, और तभी इस से जो है, इतना बड़ा कॉंटिवेशन इसके अंदर मिल पारा है, तो यह एक बहुत बड़ा कार्यकरम हमने शुरू किया और उसी टाइम रास्टे सिक्षानिती भी आई, 2020 में हमारी रास्टे सिक्षानिती आई, रास्टे सिक्षानिती में वही बातें कही गई जो हमारे यह जो जो वोलेंटियस कह रहे हैं, या राजुलस्ताना जी कह रहे हैं कि आधनिय चार्ण साब करें वो ही बातें उसके अंदर जो है अमारी रास्टे सिक्षानिती के अंदर आई कि आप ऐसे मानव तयार करिए जो मानव अपने पूरे potential के साथ पूरे potential के साथ अपना इस तरह से contribution दे कि जो भी उनके actions हो जो भी actions हो पहले तो उन actions में clarity हो और उस actions से society के अंदर किस तरह से वो harmony ला सकते हैं दुनिया के चैरों पर किस तरह से कुसी ला सकते हैं किस तरह से एक मानों का दूसरे मानों से जो है संबंध को मजबोत किया जा सकता है मानों मानों का परिवार के साथ संबंद मानों का प्रकृत्धं के साथ में संबंध को कैसे मजबूत किया जा सकता है ये बहुत बड़ी अलग अमारे जो है इसमें इसमें चैRich aid or अपन हमारे प्रजेंस नहीं है। यहाँ सी चीज़ के लिए नहीं हो कि मेरे को जीवन में पैसा कमाना है। जो एक अंदी दोड जो देश के अंदर चल रही थी, इसे इस रूप से हमारी सिक्षा में, क्योंकि क्लिरिटी नहीं थी, क्लियर नहीं था, विद्यार्थी को क्लियर नहीं था कि मैं सिक्षा क्यों ले रहा हूं, कभी भी एक्योशन या इसका आंसर कोई सिक्षा नहीं नहीं क्यों लेनी हैं आपका duties क्या होगी आपकी responsibilities क्या होगी आपका करतविया क्या होगा और विशेश रूप से सबसे पहला करतविया अपने आपको समझने में आपका करतविया क्या होगा अपने परिवार के परतिया आपकी भूमिका क्या होगी आपकी एक-एक समाजी का आपका चार सो चारीस क्रोड के आबादी है और हमने दुनिया को रास्ता दिखाया है तो वो रास्ते के ऊपर पूरे विश्व को अगर सरकराने के लिए यह अमारी युवा सक्तिक इस तरह से आगे बढ़ सकती है और मेरे को तो यह चार सो से उपर जो आज अपने जो वलेंटियस का करते हुए दिखे और जिस तरह से उपासना मैं अमारी जिस तरह से इन चीजों को अच्छे शब्दों में पिरो रही है तो एक एक यह जो टीम बनी है मेरे को उड़ानक देव जी का जो है वो एक एक याद आता है एक गटना जो है वो किसी गाओं के अंदर गए और गाओं पे महाओल ही नहीं था गाओं में रात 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 रूके और जाते टाइम उन गाओं के लोगों को आप का कि आप लोग कुसी-कुसी यहीं रहो सब लोग इस गाओं में जमे रहो यह पैर जो है अंगद के पैर की तरह से चमा के रखो आप जो है मजबूती से इस गाओं में प्रव उसके बाद वो दूसरे गाउं में गए पांच किलोमेटर दस किलोमेटर दूर जो भी गाउं था उस गाउं के लोगों ने बहुत बड़ा जो है गुर्णानक देव जी का आधर किया सक्कार किया बहुत ही बहुत ही जो एक एक उत्सव जैसा माहूल उस गाउं के आप लोग उजड़ो, आप लोग उजड़ जाओ, मेरा बगवान से यह प्रार्टन है कि आप लोग उजड़ जाओ, गाहों के लोग आशिरे चकीत रहे गए, गुरुजी कल जो है जो लोग इतना खराब विवार कर रहे थे, उनको आपने का कि अंगत की तरह से पैर जमा लो और हम लोगों ने जो है, अमारे विवार में कोई कमी रहे गी, या हमारे आदर सक्कार में कोई कमी रहे गी, या हमारे मेमान वाजी में कोई कमी रहे गी, या हमारे निस्ठा में कोई कमी रहे गी, आप यह करें उजड़ जाओ, उन्हों ने का बिलकुल उजड़ जाओ, त आप जगह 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 जो है अच्छी चीज़ें इनका परचार पसार करो मेरा यह आशिरवाद में दे रहा हूँ तो आज के दिन मैं भी इस अपनी टीम को जो है जो AICT के साथ जो भी है AICT तो देश की एक बोबी है ऐसी देश के अंदर 30 बोबी है और यह तो अपना तो एक देश है इन भारत तो एक देश है ऐसे 200 देश और 200 ज्यादा देश और है क्यों नहीं हमारी टीम जो है यह उजड के सब देशों में जाए देश के सप्रांतों में जाए सब तरह की पर आप में सीडिये आर्ट्सक्राब जहां पर भी है, हम लोग जाएं, तो हम लोग भिखरें, हम लोग उजड़े हमारा नेपाल तक जो है, जो हमारा नाम हुआ है, इवन बंगलादेश के लोग अमारे से जुड़े हैं, पाकिस्तान के लोग जुड़े हैं, चाहे जिते भी हमारे वेचारिक मत बेद होंगे, लेकिन आम जो नागरिक है वहां था, वो अमारे इस विचारों से जुड़ा हुआ है, विद्यार्थी भी वहां पे जुड़े हैं, तो ये एक अपने आप में बड़ा काम है, और जो राश्ट्य सिक्षानीती आई, राश्ट्य सिक्षान हैं, जो हाथ से काम करने की छमताओं वाली बात उसमें बता रखी थी, मांसिक रूप से सोचने की बात बता रखी थी, पर दिल को जोड़ने वाली बात जो है, सामाजिक सारोकार की बात कहीं पे नहीं थी, तो अमारी जो पूरी टीम है, अमारी जो जो यूनिसल यूमन वे उसके टीम हमारे साथ में आई और सबसे इंपोर्टेंट ये था कि सिक्षा निती तो तब इंप्लिमेट कर पाएंगे अपन जब अपने को क्लियर होगा कि बच्चा किस तरह का होना चाहिए उसमें क्या सद्गुन होने चाहिए तो उन सद्गुनों को भी अमारी टीम ने जो जो बने वही थे जो है कि उसने जो फिजिक, खेमेस्ट्री, मैथ, साइंस जो सीखा है वो उसको क्यान को एपलाई कैसे करेगा उसे नए सिस्टम कैसे बनाएगा को सिस्टम में फोल्ट आता है तो उसको वो ठीक कैसे करेगा उसके पास इन्फोर्मेशन, कम्मुनिकेशन, जो परपोज किये हैं और राष्टे सिख्षानिती को इंक्रिमेट करते टाइम, सिरफ तक्निकी सिख्षा में निए पूरी सिख्षा के लिए जो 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 एट्रिबूट्स इसमें डिफाइंग किये हैं, जो सिख्षा के हिसाब से थोड़ा बहुत उसमें परिवर्तन भी हो क्या हो उसके बारे में पूरण समझ जो है जीवन के बारे में क्या हो जब वो निकले graduation करके तो उसके पास ये धन होना चाहिए संपती होनी चाहिए कि ये जीवन का मेरा उल्डेश है इस पत्पे मेरे को चलना ये clarity बच्चे के दिमाग में ले कि आना है और जो अपन कहते हैं अपन हम दो बाते कहते थे हैं आई-चीटी हमें साथ दो बात कहती थी कि बच्चा टेक्निकली साउंड हो प्रोफेशनली कॉंपिटेंट हो ये दो बाते है तो विद्द्यार्थी हमारा जो सिक्षा ले रहा है उसकी आँकों मैं सबसे पहले आंसु हाने चाहिए कि मैं इसके आंसों को कैसे पोंच सकता हम en Education के दो सकता है आज 10-leb में सबसे पहले जो सुरुवात यह हुई है उसमें ये कावा है कि परकरती से मानव ऊपर नहीं हो सकता जो अगर नदी बेरी है, उसको कोई रोखता है जिसको पापी माना गया को पेड कारता है तो पापी माना गया अगर कोई पाड को भी जो है नुक्सान पहुंचाता है तो उसको पाप माना गया राजा भी अगर इस तरह से करता था तो उसको भी उसी तरही सजाती जिसे एक साधान परजा का विक्ति करता है तो environmental के परति उसके परकरती के परति जो है, उसका जो करतव्य है, उसके बारे में वे अटी बूप की बात की गई है, और एक मानो जो है, उसका चिपरक जो है किस तरह से होना चाहिए, उसका एक जो जो निस्फक्स जो आचरण है, वो किस तरह से होना चाहिए, जिसको Just Security Society की बात करते हैं, समाज के अंदर भी हर विट्टी को एक समानता का अधिकार जो जीने का अधिकार है, उसके अंदर हमारा बच्चा जो है, कैसे उनको स्टेंदन कर सकता है, हेल्थाइजीन की बात हमने जो है कि स्वास्थ्य सर्वों करिये, हमारे वेदों के अंदर, वेदों के अंदर कभी भी बिमारी की बात नहीं की गई हमारे वेदों के अंदर जनम की बात है मुक्ष की बात है और पूरे जो प्रोसेसे हैं हमारे जीवन जीने के तरीके इस्तरहजे हैं जो परकरती के साथ सहभागिता में है उसके अंदर बिमारी है ही नहीं बिमारी आनी ही नहीं च के हो सकते उसके उपर भी बात की गई है तो और संब के परती रस्पेक्ट संब के परती जो है एक एक अच्छा सा वेवार उसकी बात की गई है ऐसा मानो त्यार करने की कानी आपको बताऊंगा ऐसा मानो त्यार करने की कानी आपको बताऊंगा ऐसा मानो त्यार करने की कानी इ निकल रहे थे, चलते चलते उनका अपस में किसी बात पर विवाद हो गया, उनका जगड़ा हो गया किसी बात पर और उन दोनों में से जब जगड़ा उनका हुआ, तो एक साथी ने दूसरे के थपड मार दिया, पुड़ा मजबूत था वो और दूसरे के थपड मार दिया, बड़ा हर्ट वा वो जो है, दूसरा साथी बड़ा हर्ट वा दोस्ती थी उनकी, जो साथी हर्ट वा वो जमीन पे बैठा, उस रेट पे बैठा, उस डेजर्ट में बैठा, और उसने जमीन पे लिखा रेट के ऊपर, हाथ से लिखा, कि आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरे थपड मारा और ये रेट पे लिखे और अपने साथी के साथ चल पड़ा कुछ दूर जाते जाते वो चीज बूल गए जो भी है चलते चलते कें ऐसे एरिया में आगे जां काफी पानी था तालाब था गैरा पानी था दोनों की कुछ नाने की इच्छा हुई लेकिन जिस वेक्ति के थपड लगा था वो वेक्ति उस तालाब में जब दोनों नारे ते लूडने लग गया जब वो डूब रहा था तो दूसरा जो मजबूत साथी था जिसने उसके थपड बार रहा था उस पत्थर पे उसने पत्थर से ही लिखा कि आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरी जान बचाई पत्थर से लिखा तो दूस्ते दोस्ते नहीं का हिए जब थपड मारा मैने आपके तब आपने मिटी रेथ पे जो निखा कि मेरे सबसे अचे दोस्ते ने मेरेा तपड मारा मेरे को हट किया और जब मैंने आपको इस पानी से निकाला तब आपने पत्थर पे जो है उसके अंदर खुदाई की है एक तरह से इन शब्डों की ऐसा क्यों किया तो उसने का कि खराब चीजें जो है खराब बातें खराब विवार थोड़े समय के लिए जैसी वहाँ पे आवातेज चलेगी आंधी चलेगी वो शब् प्रियास जो है अमने जो एट्रिवूट्स बनाए ग्रेजुट्ट बनाए है ऐसी सोच हमारे विद्यार्थियों की हो तभी ये देश का स्वरूप बदल पाएगा तभी ये देश अलग से हमारा दिखेगा तो ये एट्रिवूट्स हमारा जो सजेशन है और इसको इसकी तरह से माना है जिस वरूप में अपने दिया है अगली स्लाइड भी इसमें शायद मेरे इससे की होगी और जब हम टेक्निकल एजुकेशन में जब ये जो अमने इंडेक्शन प्रोग्राम की उनिसल यूमन वेलिउस का सब्जेक्ट हमने पोर सब्जेक्ट लेके आए तो हमने देखा कि वित्यार्थियों की सोच और सिक्षकों का अपस में जो संबन था कुछ और प्रोग्राम में गया भी अब तो नहीं जा पाई साल से लेकिन जब ये हमारा इंडेक्शन प्रोग्राम शुरू हुआ पुछ जिगा मेरे को जाने का मोका मिला जब उनका इती लेकिन इस इंडेक्शन प्रोग्राम ने ऐसी उनकी दोस्ती कराई ऐसे संबन बनाए कि ऐसे लगता है कि वर्सा बच्चा वो 21 साल से इस प्रांगण में रह रहा है ऐसा मावल अमने देखने को मिला लेसंशिप वहां पे मजबूत हुई उनकी सोच जो है उनका जो अफेक् बड़ा प्रिवार है उसने तो अपने आप उसको अपना प्रिवार बना लिया रेलेसंशिप ऐसी वी कि हमें रेगिंग के कैसे जब मैंने 2017 में आईस्टी जोइन किया था ज्यादा तर समय हमारे पास हिकायते ऐसी आते थी कि एक बचे ने रेगिंग ली उसको जो इस तरह जैसे अट किया हम कमेटियां वेजते थे ज्यादा तर टाइम इस कमेटियां वेजने में ये रेगिंग को किस तरह से रोकें इस पे लगता था आस्टी बात है कि उसके बाद जब ये इंडेक्शन प्रोग्राम हमारा शुरू हुआ जिसके अंदर यूनिवन वैल्यो भी हम अब ऐसा मावल हमने दिया तो ये जो जो रेलेशन सिप इती मजबूत ही रेगिंग वगरा का नाम ही उसके अंदर खतम होने लगया बच्चों में कमिट्मेंट इता शिक्ष्यक के परती जो उनका वेवार उनकी उतारता उनके जो संबन्ध है वो मजबूत होने लगे और कि इसके पर भी एकेडमिक रिजल्ट का भी लग रहा है कि एकेडमिक रिजल्ट भी इंप्रू हो रहे हैं और बच्चा वारे काम का नहीं है बच्यक की सफिल्स ही आनि है अब जो स्टेडी जा रही है उसके साब इंप्लोइबिलिटी भी बच्चों की इंक्रीज हुई है और यह लगता है कि prosperity जिसको अपन कहते हैं कि वह prosperity दनदाने की नहीं, prosperity जीवन जीने के तरीके, जीवन जीने का जो एक आनन्द है, वह prosperity भी अमारे बच्चों के अंदर आई है कि as a regulator मेरा इसके अंदर, चायद इससे admission भी हमारे बढ़ रहे हैं, even एक उधारन जो है टिपल अब जब एड्मिशन हुआ, लोग उसको कहने लगी कि यार आप UK उगरा क्यों नहीं जाते हैं, आप में इतना पोटेंशियल है, इंडिया में क्या रखा हुआ है, कौन सी जो है ट्रिपल आईटी है, आप तो UK में आपका बहुत बड़ा इस्ट्यूट में एड्मिशन हो जा खैर ऐसा समय इस तरह से आया कि वहां पर उसी टाइम वो इंडेक्शन प्रोग्राम शुरू हुआ, एकात दिन बच्चा वो जो है चाहिए इच्छा नहीं थी उसकी या इंडिया में रहने के लिए वो इंडेक्शन प्रोग्राम में चला गया, वो प्रोग्राम चल रहा थ इंडेक्शन प्रोग्राम का उसने ये 15-21 दिन का स्लेबस देखा, एक्ट्विटीज देखी, जिसने जो सारा कुछ पढ़ा, फिर बाद में पता चला कि ऐसे मानुमुलियों पर हमारा जो है एक सब्जेक्ट भी है, उसने वहां पे यूके में उस बच्चे ने अपने मामा हो के यहां पे टिपल आईटी में अड्मिशन ले लिया, और वो बच्चा अब शायद मेरे साथ से थर्डी एर में अब एंटर हुआ है, बच्चा यहीं पर है, वो बहुत बड़ा योगदान देगा, तो एक तरह से बच्चों में स्टेबिलिटी भी आई है, बच्चों मे पचास जार से उपर है, जो एक संस्तान से दूसरी में दूसरा रुपे देता था, पास वाला कोलेज वाला वो टीचर यहां से छोड़ जो, इसमें चला जाता, कोड़ ओनार से पलेता ही नहीं था, अब यह लगता है कि इस तरह से जो है जाना कम हो गए हैं, और स्विसाइ को कुछन कर लिया, कोई एजुकेशन के प्रेशर में कोई उसने कर लिया ya उसके दोस्त नहीं थे, इस मेरे तो यह बड़ा परिवojतन मेरे को इसमें देखने को मिलता है आपर इस कारेकरम को जो बिश बोने वाले थी जो एक हमारे प्रदशक थे प्रुफसर रीशी राजवोर्ब साब मैंने भी उनके साथ में शिख्शा लिया है मैंने भी जीवन, काफी जीवन में रहा है उनके साथ जीया है अप्रवसर दस साल तो भूड़ा रहा है ये कुरोना की जब विपदा आई देश के उपर, तो उनका कुरोना के अंदर जो है रियावसानवा, वो इस दर्थी पे नहीं रहे, लेकिन उनका दिखायावा रास्ता, उनकी यादें, उन्होंने जो संस्कार में दिये हैं। हम ऐसे ऐसे महान महान देशवक्त को, महान निस्टावान व्यक्ती को, हमारी तरफ से जो है सर्दांजली देना जाते हैं, और सब्सक्राइश सर्दांजली ये ही होगी, कि उनके नाम पे जो AICT ने फरवरी 2021 के अंदर एक डिजिजन लिया था, कि इनके नाम पे हम एक रास्त से इसको इंप्लिमेंट करेंगे, उन संस्थानों को हम जो है अवार देंगे, उसका एक परफॉर्मा तयार करने का काम जो है, कर रही है, जो AICT से देख रहे हैं, उनका भी इसके अंदर बहुत बड़ा कॉंटिविशन, स्तत परियास करती हैं, बिना थके वे जो परियास क काफी प्रैसर भी उनके पास आते हैं, तो वो जो हमारी यहां पर टीम का जो नेतर तो कर रही हैं, उस टीम ने भी इसके अंदर बहुत बड़ा खाम किया, आज पिचे तरवे FDP है, हम पर पर पॉर्मा इनको आवार देने का तयार कर रहे हैं, और जो अच्छे संस्थान ज इनके नाम पर यह अवार्ड जो है, हम दे पाएंगे, देश को समर्कित कर पाएंगे, और हमने एक डोकुमेंट भी बनाई, यह पूरी टीम को इसके लिए बताई, जो holistic value-based education के उपर जो पूरा एक document बना दिया है, किस तरह से अमारी इस value-based education को हम आज चला रहे हैं, कैसे आगे चलाएंगे, इवन इसके उपर minor degree का पार्तिय ग्यान परमपरा पे भी और universal human values पे भी तो minor degree का इसके अंदर concept लेके आ रहे हैं, उसके लिए भी काफी प्रयास करके, और जो हमारी उसके अंदर team होगी, जो उसके अंदर courses होगी, कैसे minor degree दी जाएगी, वो भी यह document जो ह है, वो तयार किया गया है, इसके लिए भी मैं पूरी team को बदाई दूँगा, और ये copy जो है, मेरे space में भी available है, बहुत सुन्दर जो है, बनके आई है, पूरी team का बहुत बड़ा प्रयास है, और ये भी एक जो है, हर एक बच्चे के लिए, हर एक teacher के लिए बहुत बड़ी जो है, पूरे देश के सिख्षा के जो जो दूड़ेवे हमारे साथ ही है, उनको समर्पित करेगा, तो ये शो बफसर है, आप सभी स्टेश्ट जनों की उपस्थिती है, और National Education Policy 2020 की अपेक्षा, आए सन्यों को यादगार बनाते हैं, और इस document release के साथ में, जिसका पुनिया सबने अभी announcement किया, तो सभी लोग camera on करके कारियां बजाते हुए इस शुब अफसर को capture करने का एक सुब अफसर इसको अवेल करते ही, सभी से निवेदन है, बहुत-बहुत बढ़ाई सभी को, बहुत-बहुत-बढ़ाई, बहुत-बहुत-बढ़ाई, सभी से ये भी निव जरूर पढ़ें, आपके जो आप तक चिट्टी पहुंची है, जो आप तक invitation पहुंचा है, उसमें ये document का link दिया हुआ है, इसको पढ़ें, आपके feedback की हम सभी को रिद ऐसे अपेक्षा रहेगी. आपके आशिर वचनों के लिए भी, और आपके AICT के पूरी टीम के सत प्रयासों के लिए भी, शिक्षा के क्षेतर में अपेक्षित जिम्मेदारी के निर्वा है, तो हमें सुअवसर प्रदान करने के लिए भी, आपका रिदे से अभी विवादन और आभार सर. प्रोफिसर राजीर कुमार जी, मेंबर सेक्रेटरी AICT, जिनके सानेद्य में योजना बनाने से लेकर प्रियानवयन तक एक चरणबध कारिक्रम संपादित होता रहा है, अब मैं आपको आमंत्रित कर रही हूँ, अपने तजोर्बों और भविश की योजनाओं को साजा कर करने की लिए. राजीर सर, आपका स्वागत है, प्रनाम सर. नीतु जी को बिला सकते हैंभी, वो कर दिले इस काम को. नीतु जी. बहुत बहुत धन्यवाद उपासना दी. सबसे पहले तो मैं आप लोग को बताना चाहूंगी कि प्रफेसर राजीर कुमार, मेंबर सेक्रेट कि AICT is on official tour today, and maybe he will not be able to join this program, but his contribution to this program is immense. In fact, ये जो प्रोग्राम तीन साल पहले स्टार्ट हुआ था, उस समय वो हमारे Policy and Academic Planning Bureau में अड्वाइजर थे, और उनी के नेतरत्रों में ये जो प्रोग्राम है, ये शुरू हुआ था, उनके साथ में मैंने कापी ताइम इस इस विश इस प्रोग्राम के बारे में काफी जो इनीशल नॉलेज होती है इस प्रोग्राम की वो उन्होंने मुझे दीती, एक पहला कोश्चन जो हम लोग के दिमाग में आता है कि AICT तो तक्नीकि सिक्षास अस्थान है, और हम लोग युनिवर्सल हुमन वाल्यूस में इतना इतना time दे रहे हैं, इतना focus कर रहे हैं, आखिर क्यों कर रहे हैं? तो जो हमारे जो leadership है उन्होंने जो हमें समझाया, वो मैं आप लोग को बताना चाहूंगा, कि जो भी knowledge है, knowledge without ethics is very dangerous. If we are creating ingenious without ethics, they will not contribute to the society, they will, maybe, they will be, they can be destructive to the society. So, any knowledge has to be clubbed with the ethics and moral values and not only giving the value education to the students, value-based education is very important for each and every student. So, this is the target of AICD, और इसी के साथ में तीन साल पहले ये काम हमने शुरू किया था, और जो पहली चीज़ जो हमने रिक्मन की थी, सभी students के लिए वो था, 21 दिन का mandatory student induction program. कोई भी बच्चा जब college में आता है, तो वैसे तो कहा जाए तो क्योंकि वो school से आया है, काफी कुछ सीखिया है, लेकिन school और college के atmosphere में बहुत डिफरेंस होता है, और जो higher education होती है, I think आप लोग सभी ने मतलब ये मैसूस किया होगा कि वो आपके life का एक game changer होती है, higher education में आप क्या पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, कितना interest से पढ़ रहे हैं और क्या सीख रहे हैं, उससे आपका life का future जो है काफी हद तक वो define होता है, तो वो 21 days student को एक बहुत ये proper induction program जो है design किया गया है, वो induction program EICT के FDPSI portal पे available है, और उसका important part जो है universal human values है, it is a universal human values based student induction program, तो यहां से बच्चों में एक induction दिया जाता है universal human values का, उसके बास जो दूसरे important चीज हमने की, वो ये थी कि एक team credit का course, UHV2 जो है, वो हमने recommend किया, for all the technical institution, and this is mandatory that each and every technical institution has to provide this course to students, either in first, second, third or fourth semester, so it can be given at any point of time, but it is mandatory, and apart from this, we are also recommending institution कि every faculty must have a holistic and human world vision, means every faculty should at least once attend the universal human values program every day, and मैं आप लोगों से अपना experience शेर करना चाहूंगी, आज ये situation है, हम जहां भी जाते हैं, अगर हम 10 faculty members से मिलते हैं, तो at least three or four हमको कहते हैं कि हमने ये program अटेंड किया है, और उसमें से at least two ऐसे होंगे जो उस प्रोग्राम की, को उनोंने at least अपने लिए life changer बताया होगा, और कहा होगा कि उसमें से कितनी चीजों ने उनकी life की कितने personal and professional aspects को impact किया है, बहुत ही positively. तो ये program जो है, induction program में MDP जो है, हम पिसले तीन साल से कर रहें, पहले Corona से पहले हम face-to-face कर रहें तया भी हम online mode में कर रहें, और जो AICT की approval process handbook है, उसमें हमने रिक्मन भी किया है, कि every college must prepare at least one UHV faculty member from each and every department for every 20 newly joined students. So this is required for every 20 newly joined students. One faculty member in his department should be trained in universal human values. And you know, they can also help a student in mentoring them properly, you know, because this program itself changes your worldview. You, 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 every, you must have attended this program at least the people who are connected with us and they must have felt that this program की बाद में आपका जो पस्पक्तिव है towards the teaching, towards the student, वो बहुत चेंज हुआ होगा. और इसके लावा AICT ने एक induction program self-establish किया है और उसमें जो है मेरे साथ में एक बहुत ही अच्छी टीम जो है काम कर रही है उसके बारे में मैं आपको डेटेल में बार में रता होगी. अभी अगर प्रोग्रेस की बात करें तो AICT में राइट नो टोटल 9,643 Colleges AICT Approved है और इसमें से 98% ने इंदक्शन प्रोग्राम जो है कंड़ किया है और रेस्ट जो है और प्रोग्राम जो है तो AICT ने प्रोग्राम जोल टीमें दीनियार नहीं अगरी नहीं हो जाती है तो उसको इंपलिमेंट करणा थोड़ा मुखिल है क्योंकि उसको ब्रिमेंट करना थोड़ा मुखिल है क्योंकि यह ब दानी के लिए आपको रिख पर राइट, जोग्ष जो five days का online program है, initial program FDP वो attend करना होगा, उसके बाद में various refresher courses है, उनको अटेंड करने के बाद में ही, आप पुरी तरह से उस course को पढ़ाने के लिए तयार हो जाते हैं. And potential of this program is that every college can be a living model of an equitable and just society. Just hundred such colleges be the nodal center for societal transformation. You know, each and every college has a big impact on the nearby community. And if hundred such colleges are involved in taking this initiative to the students, I think they have big impact on the society. The students who are developed, who are actually being groomed in these colleges, they will be very useful for the society. इसके अलावा, AICT इस समय जो काम कर रहा है कि minor degree in universal human value जो है, वो एक suggest करने चाहिए. आप सब लोग को पता है कि आने वाले टाइम में जो है, जो जो जॉब्स हैं, वो किस एरिया में आएंगी और किस एरिया में खतम हो जाएंगी, शायद हम सब लोग अभी असमंजस में हैं. क्योंकि जो mechanization और automation का time है, इसके बाद में, because of robotics and all, बहुत सारी jobs जो है, वो खतम हो जाएंगी और बहुत नई job निकल के आएंगी. तो ऐसे में मैंने कहीं पड़ा था, उसने, उन्होंने ये कहा था कि, jobs का कुछ पता नहीं, लेकिन एक चीज़ जो है, वो हमेशा डिमान में रहेगी, वो है, if you have a yield to work for the humanity. क्योंकि humanity को ऐसे लोगों की बहुत जुरत रहती है, जो की society के लिए कुछ करना चाहते है, जो नीदी लोगों के लिए कुछ करना चाहते है. तो अगर आपके अंदर humanity है, you have a good perception towards the life, towards the environment, towards yourself, in that case, you are very much required in each and every sector, each and every sector of the job, each and every sector of life. So, I think keeping this in mind, AICT ने जो है, minor degree program जो है वो प्रपोस कर रहे है, अभी it is under process, बहुत जल्दी इसको हम अप्डेट कर देंगे अपने model curriculum में, and then it will be recommended to all the students. And we are also in the process of coming with the minor degree streamed electives, open electives in Indian knowledge systems. Indian knowledge system के बारे में, in fact, if you talk about the mandatory induction program, Indian knowledge system itself is a part of this induction program. UHV 2 जो है, वो अल्रेडी हम अमेंडेटी का चुके है, आई केस्टू पे भी एक कोर्स बनाने के process है, वो भी बहुत जल्दी ही हम रेक्मन करेंगे colleges को, and इसके बाद में electives और minor degree in Indian knowledge system, क्योंकि आप सब जानते हैं कि इंडिया का जो हमारा जो इत्यास है, वो इतना गौरवशाली है, और ऐसी बहुत सारे हमारी जो खोज हैं, जिनके बारे में अभी हमारे students को पता ही नहीं है, और उन खोज को ही अगर हम अच्छे से समझ लें, तो शायद एक नया रास्ता जो है, अपने research को आगे ले जाने का हम को मिल सकता है, तो हम इसी को ध्यान में रखते हुए Indian knowledge system आज सभी students तक ले जाने की पोशिच कर रहे हैं, और अगर हम यह जो इतना सारा काम हुआ है या हम कर रहे हैं, इसमें AICT की leadership का vision है, AICT की team का support है, लेकिन हम सबसे यह कुछ नहीं हो पा था, जब तक इसमें इतने सारे volunteers जो हैं, वो जोड़ते नहीं, लगभग 400 से जादा volunteers हैं, जिनोंने 13,000 से जादा personal days, personal days यह ऐसे as such personal days नहीं है, यह hours हैं जो उन्होंने अपने personal time में से contribute किये हैं, तो उन लोगों के contribution, उन लोगों के dedication के बिना यह बिल्कुल भी संभव नहीं था, और यह जो UHV2 का हमारा program है, यह जो online mode में हम चलते हैं, लेकिन online mode में भी इसकी effectivity बिल्कुल कम नहीं हो, इसके लिए बहुत ही rigorously यह program किया जाता है, अगर 100 लोग इसको attend करते हैं, तो शायद उसमें से certificate 50 लोगों को ही मिल पाता है क्योंकि जब तक आपने attend किया, लेकिन आपने seriously नहीं अटेंड किया, आपने सभी उसके process में participate नहीं किया, और final जो है, आपने अपने जो जो है उसका learning में नहीं convert हुआ, तो in that case certification को कोई फायदा नहीं है, इसलिए certification बहुत कम लोगों को मिलता है, और इसके वारे में और भी बताना चाहेंगी, यह program जो है, online mode में, AICT को देखा जा, it's very cost effective program, and online mode में, it is not costing, not more than 25 पेसा पर रजिस्टेंट, और सभी स्टेट से अब तक पार्टिसिपेंट इसमें जो है, पार्टिसिपेट कर चुके है, और उनका feedback जो है, वो amazing रहा है, यह मैं आपको बताना चाहूंगी कि February 2021 में, जब यह Corona का टाइम आया था, और सब lockdown हुआ था, तो उस समय जो है, हमने यह सूचा कि, क्या हम इसको online mode में इस program को करें, क्योंकि उससे पहले हम हमेशा face-to-face mode में करते थे, तो हम लोग भी, और in fact हमारी NCC IP की team, हम सब लोग थोड़ा सा चिंतित थे कि यह कैसे हो पाएगा, क्योंकि यह program में बहुत ज़्यादा discussion है, बहुत ज़्यादा बातचीत है, जिससे जो है, लोग अपने problems की बात भी करते हैं, और UHV के जो principles हैं, उनके थूँ समझने की कोश चीज भी करते हैं, तो online mode में यह हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, कैसे होगा, यह मन में यह था, तो इसलिए लेकिन हमारे जो chairman sir है, और visionary leader इसलिए कहते हैं, क्योंकि उन्होंने कहा कि नहीं, यह हो जाएगा, और इसके लिए जो है, सबसे पहली जो FDP करेंगे, वो AICT की officers क के लिए करते हैं, तो पहली online FDP, AICT की officers के लिए की गई थी, और उस 5-day FDP में, we found की, yes, this can be possible, it is going to be effective, हम पूरा discussion भी उसमें कर पा रहे थे, हमारे सभी question का answer की, and the learning which was happening, it was so good, कि इसको हमने, we started at that time, and उसके बाद देख लीचे, हम 75th FDP का जो है, well-dictory में आज present है, तो इस पूरे जर्णी के लिए, हमारी leadership का बहुत-बहुत धन्यवार, और AICT की यह सारा जो material है, in fact, जो student action program का syllabus है, UHV2 का program है, यह सारे lectures जो है, यह सब AICT की website, FDP SI portal पे available है, in fact, YouTube में भी इसके lectures जो है, available है, we will try that these lectures should be converted into some courses and should be uploaded there also, but अभी right now, if you want to learn them, it is, all the online material is available on FDP SI portal. And AICT का जो media cell है, वो भी इसके program को बहुत लेवल तक ले जाने के लिए, AICT का जो media handle है, AICT media YouTube, इस पर अगर आप जाएंगे, तो आपको AICT के, FDP SI के बहुत सारे online programs जो है, वो आपको में जाएंगे. Yes, every week जो है हम एक नई FTP शुरू करते हैं, और इसमें जो है, every Monday जो है 9.30 पर एक वन आवर सेशन होता है, और उसके बाद में अप्टरून में डिस्कुशन सेशन है, so this is a very planned and well-established system, and every week we are doing this, but yes, it was not possible without the team, they are behind this, so many-many thanks to all of them, and apart from NCC UHV and NCC IP team, AICT की leadership, AICT में there are more people who are actually behind this program, if we talk about, for example, Colonel A. Shrinath, he is director in Policy and Academic Planning Bureau, is, हम को हम को हम करते हैं, जो हमारा curriculum है, model curriculum है, उसमें जो हम UHV को कैसे इंकोर्परेट कर सकते हैं, with the recommendation from the Duke committees, committees are there, they are actually going through the content, they found it very useful, then only they recommend for this, to be included in the model curriculum. Colonel B. Venkat, he is director of Faculty Development Center, and he is again supporting this program through his teacher's training policy. Induction program cell in AICT cannot function without the people who are behind this, for example, Aditya Senni. Aditya Senni is a young professional with us, and a very energetic youth, and he is helping us in scheduling all these activities, he is very good at IT. Our IT consultant, Nistha Gupta, she is also a kind of backbone, she herself created the portal for this FDPSI portal, and MC Sharma ji, he has also been a very good support for this program, so everyone induction program cell might be used, and in fact consultants, so I am thankful to all of them. With this, I think, I am very grateful to all of you, and I hope that this program will continue in the same way, and now AICT will be able to reach all of the educational institutions, AICT, UGC, School Education, in fact, every student should be benefited through this theory, through this initiative. This is my wish. Thank you very much. Thank you very much, Nistha Gupta Ji. Thank you for your blessings, Shubh Kamnao, and as DIPTI Director IPC, for your active throughout participation. Thank you very much. Professor Charan, Chairman NCUHB and former Vice Chancellor BTU, Sir, you are a very grateful for your thoughts to help you, that you have to disclose your thoughts on your minds. Please, sir. Hello, sir. Please, please, and welcome, I am so grateful. आज़ादी के 75 वर्स और इस 75 वर्स में मनाई जाने वाले अमरत अमाहुस्व के आश्र पर है एउनली दरह इपिचक्टरों है परक्षाप सब्सक्राइब के प्रशिक्षण के लिए शिक्षण के लिए यह सबसर पर मैं UHV की तरफ पीम की तरफ से आप सभी का हाड़ी स्वागत अभिनादन करता हूँ अधिनिये अनियर सस्तरबुद्दे जी, Honorable Chairman EICT, Honorable Vice Chairman EICT, Prof. MP पुनिया साथ, Honorable Member Secretary EICT, Prof. राजी कुमार जी, मैडम नितु भगत टिप्टी डारेक्टर और EICT पे इस कारेकर को प्रमुक्ता से संचालन करने के लिए उनकी सारी टीम, आधिनिये रजनी सवडा जी जो UHV की तरफ से संपोन कारेकर्म के संचालन में अपनी महत्यपुन भागिदारी निबारे हैं, और उन्ही के मार्क दर्शन में काम करते करते हैं, और मैं वेक्तिगत रूप से देखू तो मैं उन्ही का एक तरह से फोलो करते हुए ही इस कारेकर्म से जुड़ा हूँ, और अब तक जुड़ा हूँ, UHV की सारी टीम और सब से ओपर मेरे सभी सिक्सक साथी जो इस कारेकर्म में जुड़े हैं, उन्हीं सबका मैं UHV की तरफ से एक बार फिर अभी देन करता हूँ, अरफ वर्तमान जो वेवस्ता समाज में हैजो को नाम दिया है और इसा अधूनिक समाज की वेवस्ता जो भूतिक वादपे आधरित है कि हमारे पास जदा जड़ा वेवस्ता हो, जड़ा जड़ा सूज़ीदा हो, और हम जदा जदा सुविधाओं का संगर्ण कर पाएं और उससे आधारित जो हमारा जीवन है हमारा जीवन सुखी होगा हमारा जीवन संपन कहलाएगा और इससे जीवन से चलते हुए जो समिश्याइं सामने आ रही है उन समिश्याओं और इस तरह की संस्कृति का अगर हम त इसमें अपने लिए नहीं दूसरे के लिए जीने को ही सुक कहते थे इन दोनों में एक तरह से दोंद चल रहा है इस आधुनिक व्यवस्ता को आधुनिक संसक्रती का नाम भी दिया जा रहा है और इस आधुनिक संसक्रती में संसकार के आधारत पर जीवन में मुल्यों में कमी की वज़े से जो वेवस्ता में और आपसी रिस्ता में जो कमी आई है जो खटाई आई है उसके दुष्प्र नाम से हर्वेक्टी दुखी है और वह मन ही मन यह सोचता है कि इस से कैसे बाहर आया जाए लेकिन कभी-कभी समाज में इस वेवस्ता को देखते उसे लगता है कि सा जिया जा सकता है उसको लागू किया जा सकता है अपने आप में और उसको आगे बढ़ाकर समाज तक लिजा जा सकता है उसे एक बहुत बड़ी आसा बनी है और इस उमीद के साथ मैं जब यूएच वी के अब तक के आयाम को देखते हैं तो तब लगता है कि यह उमीद आगे बहुत दूर तक जानी वाली है कि इसमें निश्चितरूप से कहा गया कि अगर समाज की कुस विभWasता को बदलना है तो प्र से सिक्सा को बदलना होगा कि अब सिक्सा को बदलने की अक 465 बदलने की माक्रेश ऑख जह पर रहते हैं चीका को process को पॉलिश कहने वालें कि आख़ो को सबसे नीचे की स्तान तक पहुंचाने की जो नीती बनाते हैं नीती निर्धारक है उनका एक महतोपून रोल सामने आता है और अब हमारे सामने एन इपी दो हजार बीस राष्टी सिक्षा नीती ने इस इसी तुरूप से सबित कर दिया कि वो उसके लिए समर्पित है उसने अ समाज तयार हो उसवेक्ति का क्था बिकास होगा समगर्यवी काश्यों समाद होगा यह समाज उन्वाइब होगा और लागू करने के अगले कदम जो जो हो सकते हैं वो अलगातर कर रही है लेकिन इसके बाद जो कड़ी है जो देश के इस तरह पर सब्सक्राइब करना चाहूंगा और मुझे आश्चरी होता है कभी कभी इस बात को लेके कि इस बात को 2020 से बहुत पहले 2017-2018 में भी इस बात को समझे लिए कि शिक्सा में मुल्याधार इस शिक्सा बहुत जरूबी इसकिल भी शिखेगा तो मुल्याधार इसकिल होना चाहिए मुझे लगता है कि यह ग्यान जो उनको जिस तरह से मिला होगा बहुत से लोग इस बात को मानते हैं कि मुल्याधार इस होनी चाहिए जानना बहुत बड़ी बात नहीं थी लेकिन ऐसे हालात में इसको इंप्लीमेट करना लागू करना और नीती में लाना डोकुमेंट बनाना यह मैं पहले जब किस तरह से इसको निश्प्रभावी करने की किस तरह से इसको डाइवर्ट करने की किस तरह से जोड कि इसको हलका बनाने की को कि मेरे अपने दोस्तों होने के प्राइब को समझाना मुस्किलता और इस नीति लागू करने के बाद जब मैं वाईस तंसर के रूप में देखा तो बहुत आसान है वाइस संसर के लिए इसको लागू करना तो मैं समझता हूं कि मिनिस्टी से लेकि एक्स बोडिश से लेकि व सब्सक्राइब करता हूं जब तक इस कोर्स से निकलेगा निए तब तक उन्याय नहीं कर सकता यह बात में अपने अपने विश्वी जले में लागू किया और जब मैंने अपने को वरक्शोप करने के लिए का तो मुझे ऐसा मेसुस हुआ कि भूत बेमन से कर रहे हैं ऐसा लग रहा है कि उनको जबरता से का जा रहे हो और से का जाता है तब ही मुझे ध्याना आया कि मुझे सबसे पहले वर्क्सोप करना चाहिए और जब मैं खुद आख दिन का वर्क्सोप करके आया मेरे डीन डारेक्टर के साथ करके आया तो इसके बाद यह रस्ता बहुत आसान हो इसके मैं समझता हूं कि मेरे सिक्षक साथ्चों का रोल कि पॉलीशी मेंकर एपयक्स बोर्डी वाइस दॉसलर यह सरी सेनापती की रूप में क्का करते हैं लेकिन अंतिम युद्जो लर्णा है जिसको पुर्मुक्ता से लड़ना जिसको बॉर्डर पर जाके लड़ना है जिसको विद्यार्थी तक ले जाना है उसका क्राम हमारे सिक्षक का कई बार हमारे सिक्षक के भी बोलते हैं कि जैसा समाज होगा वैसा सिक्षक होता है कि शिक्षक के लिए यह कहना ठीक है विद्यार्थी का परिवतन सिक्षक को देख के होता है उसके विवहार को देखते होता है तो विद्यार्थी एक पीडी से दूसरी पीडी तक इसको ले जाए कि मुझे लगता है कि मैं अपने दायरे को कम नहीं समझना चाहिए वह तो नहीं से इसी बात कहते हैं कि जैसा समाज होगा वैसे सिक्षक होगा वैसा समाज होगा कि सबसे पहले हमारे से को यह मैं अपक्र करता हूं कि वह इस तरह के कोड़ से निकले जो इसको साथ्याओं को प्रोशाइब करें समाज में जहां हो है वह अपने व्यावार से अपने आच्रन से थाबित करें कि आपने कुछ उनसे हट के सीखाए हच कर जाना है और हटके जान तभी तो आप समाज का आईना है। मुझे लगता है इस महत्वगुन कड़ी को जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक ये बात एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक जाएगे लिए। आपका बहुत बड़ा दायरा है, बहुत बड़ा जुनवारी है आपके। मैं मैसूस करत हो मैंने अपने विश्वी जाले में देखा है कि जो सिक्सक इसे निकले है उसने अपना दायुतों को बहुत भली बहुते निबाया है और उनका परिवर्तन अपने खुद की जीवन में और उनसे जीवन से विद्याफ्य तक पूशता है। इसलिए सिक्सक साथियों जो कु विद्यार्थी तक जाना चाहिए और विद्यार्थी संसकारित होना चाहिए तभी आपका जीवन सफल है। और इसलिए में एक बार फिर आपसे इस अपक्सा के साथ कि आप इसको संपूर्ण रूप से आगे प्रचारित करेंगे और जो विवस्ता आप देख रहे हैं अभ त्यार कर रहे हैं माइनर डिग्री त्यार कर रहे हैं 400 बहुत बड़ा नंबर और जिस चार सो से गयार हुए उन चार सो की शिंख्याबी बढ़ने वाली एक धान में और आया जो मुझे बहुत ही महत्तों लगा यह मैं समस्ता हो कि समाज में बहुत बड़ा परिवतन कर सकत है निचार सो वोलिंटीर सौस पर्शन मैं से लगभग 50% महीला सिख्षक है मैं इसको विशेश वुशेश लिए कर रहा हूं कि अभीत वत्मान हमारे जो समाज की स्त्रिप वह समाज पिस्त्रिक में जो मैला है अपनी हैं सिख्षक है तो सिख्षक का चारे तो करते हैं घर क करें भी उनको करना पर पर दोनों काम को करना परते यानि उनके दोहरे काम के बावजूद भी अपना समय दे कि इन प्रोग्राम में अपनी भागेदारी निभा रहे हैं और इस परसंड के रूप में टेक्निकल सपोर्ट के रूप में काम कर रहे हैं मैं समझता हूँ यह बहुत बड़ा एक दिसा है यह एक नई दिसा समाज में टेक्ने वाली है यूढ़ा जाता है कि सनसकार घर में महिला से ही शुरू होते सबसे पहला ससकार मा से ही शुरू हивается यह जो जिस तरह का परिवथन यह 50% जैदा महिलाओं की भाग मने मुल्य आधारित हमारा देश मने तई भी तो हमारा देश संपूर्ण जगत का विश्व गरू जगत गरू हो सकता है बहुत-बहुत अबहुत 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 ही सहस्वाभाविक लेकिन प्रेणादाई वक्तव शैली अबहुत-बहुत धन्यवाद कर एक शिक्षक एक विद्यार्थी से सच्ता समर्ता उठता विद्याले फिर विद्याले से पुष्चित पुष्पेत पल्लवित होता न्याय और समतापून अखंड समाच और अंततह राश्ट का समग्र विकास यही तो है NEP 2020 और इस अर्थ में कटिबद है AICT की विजनरी लीडर्शिप में पूरी Universal Human Values Family जो धीरे-धीरे करके संख्यात्मक और गुनात्मक दोनों ही रूप से विस्तार ले रही है बिलकुल वैसे जैसे पुनिया सर ने कहा मैं अकेला ही चला था जानिबे मन्जिल मगर लोग साथ आते गए और कारवा बढ़ता गया AICT के संख्यक दिशानिर देश में देश व्यापी उच्छ शिक्षा से प्रारम हुआ ये सफर आज माइनर डिग्री एक्स्टेंशन इंटू एडल्ट इनफॉर्मिल एडुकेशन प्राथमिक माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्कूलों के लिए भी शिक्षन सामगरी और शिक्षकों की तयारी हे तू सुवसर प्रदान कर रहा है। पचास वॉलंटियर से शुरू हुआ ये सफर चार सो की संख्या पार कर चुका है और यात्रा अभी भी अनवरत जारी है। तो ये कारवा, ये यात्रा यूँ ही बढ़ती रहे, चलता रहे, आप सभी से सहयोग की अपेक्षा रहेगी। सभी को शुखकामनाई, शुवेच्छाई, सभी अग्रजो अनुजों का आभार और सभी साथी सहयोग्यों का हृदय से धन्यवाद। पुना मिलने की अपेक्षा के साथ अभी आज इस कारेक्रम को यहीं पर विराम देते हैं।